हो आप लोग। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और उम्मीदें भी करते हैं कि आप लोगों की परीक्षा आज काफ़ी अच्छी गई होगी। आज हम हिंदी के सेट सी का आंसर की लाए हैं, तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया था कि पलटन का विदूषक कौन था, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी वजीरा सिंह। अगला प्रश्न है कि माया किस शीर्षक पाठ की पतरा है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सिपाही की माँ। थर्ड नंबर क्वेश्चन है कि परमात्मा आपको सुखी रहे, यह कथन किसका है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पुरोहित। चार नंबर क्वेश्चन दिया था कि सिपाही की माँ शीर्षक एकांकी किस संकलन का अंग है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अंडे के छिलके तथा अन्य एकांकी। अगला प्रश्न है कि अशोक वाजपेयी ने राज्य की सेवा किस रूप में की है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भारतीय प्रशासनिक सेवा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि विनोद कुमार शुक्ल को उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में कौन पुरस्कार मिला, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए साहित्य अकादमी पुरस्कार। अगला प्रश्न है कि विनोद कुमार शुक्ल का जन्म स्थान कहाँ है, तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Rajnandgaon Chhattisgarh. Eight number question है कि रघुवीर सहाय का जन्म स्थल कहाँ है, तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Lucknow Uttar Pradesh. अगला प्रश्न है कि रघुवीर सहाय को उनकी किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लोग भूल गए। टेन नंबर क्वेश्चन है कि मुक्तिबोध ने एम ए किस विषय से किया था, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हिंदी विषय। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि लाल पीला होना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी क्रोध करना। बारह नंबर क्वेश्चन है कि लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कठिन परिश्रम करना। अगला प्रश्न है कि निम्न में से शुद्ध शब्द कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए आस्तिक। आप लोग मिलाते चलिएगा और बताइएगा कि आप लोगों का कितना सही हुआ है। अगला प्रश्न है कि लड़क्का शब्द में प्रत्यय क्या है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। क्या होगा? तो ऑप्शन ए होगा, यानी अक्का। अर्थात लड़क्का में प्रत्यय क्या है, तो अक्का है।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि चचेरा शब्द में प्रत्यय क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी एरा। अगला प्रश्न है कि टिकाऊ शब्द में प्रत्यय क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा यानी आऊ। अगला प्रश्न है कि पराकाष्ठा शब्द में उपसर्ग क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा यानी पारा। अगला प्रश्न है कि निराहार शब्द में उपसर्ग क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी यानी नीर। अगला प्रश्न है कि दुर्बल शब्द में उपसर्ग क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी दूर। अगला प्रश्न है कि हिंदी में पदबंध के कितने भेद हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए पाँच। अगला प्रश्न है कि निम्न में से दलित आत्मकथा शीर्षक पाठ कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी जूठन। अगला प्रश्न है कि उसने कहा था शीर्षक कहानी में किस शहर का चित्रण है? तो इसका सही उत्तर है option number C Amritsar. Twenty three number question है कि कुडमाई का क्या अर्थ होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मंगनी। अगला प्रश्न है कि लोकनायक किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए जयप्रकाश नारायण। अगला प्रश्न है कि नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं है, किस रचनाकार की पंक्ति है? तो इसका सही उत्तर है option number C Ramdhari Singh Dinkar. Next प्रश्न है कि ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ का संबंध किस विधा से है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी निबंध। अगला प्रश्न है कि चोर कैसे ताल है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए उथले। अगला प्रश्न है कि रामपुरवा कहाँ है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए भितिहरवा के पास। नेक्स्ट प्रश्न है कि गंडक नदी का जल सदियों से कैसा रहा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए चंचल रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ टेक्निकल इश्यू की वजह से आपको फ्रेश नहीं दिखाई दे रहा होगा। अगला प्रश्न है कि सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए बिशनी। अगला प्रश्न है कि तांबा शब्द कौन संज्ञा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी द्रव्यवाचक।
अगला प्रश्न है कि राज्यपाल शब्द कौन संज्ञा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जातिवाचक। नेक्स्ट प्रश्न है कि सूरदास शब्द कौन संज्ञा है? तो इसका भी सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी जातिवाचक है। आप लोग मिलाते चलिएगा। अगला प्रश्न है कि कवि श्रेष्ठ शब्द कौन समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष समास है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि चक्रपाणि शब्द कौन समास है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए बहुव्रीहि। अगला प्रश्न है कि आजन्म शब्द कौन समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अव्ययी भाव। अगला प्रश्न है कि हाथ पैर शब्द कौन समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी द्वंद्व। नेक्स्ट प्रश्न है कि सफल शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी विफल। अगला प्रश्न है कि प्रशंसा शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए निंदा। अगला प्रश्न है कि पीठ दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए हार कर भाग जाना। नेक्स्ट प्रश्न है कि जल शब्द क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी स्त्रीलिंग। अगला प्रश्न है कि देवता शब्द क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी स्त्रीलिंग। नेक्स्ट प्रश्न है कि श्राद्धा शब्द का विलोम होगा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए ईर्ष्या। अगला प्रश्न है कि वार्तालाप शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए वार्ता प्लस आलाप। अगला प्रश्न है कि सदवानी शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए सतजोर वाणी। अगला प्रश्न है कि नयन शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी ने प्लस अन। अगला प्रश्न है कि करुणा शब्द का विशेषण क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए कारुणिक। नेक्स्ट प्रश्न है कि जड़ शब्द का विलोम क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा, यानी चेतन है। नेक्स्ट प्रश्न है कि खंडन शब्द का विलोम क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी मंडन। नेक्स्ट प्रश्न है कि दाया शब्द कौन संज्ञा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी भाववाचक। अगला प्रश्न है कि माँ किसके भय से अपने लाल को गोद से नहीं उतारी थी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी शीत के डर से।
अगला प्रश्न है कि पुत्र वियोग से माँ का जीवन कैसा हो गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए सुना सुना। अगला प्रश्न है कि जूठन शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन विद्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी आत्मकथा। अगला प्रश्न है कि कलीराम हेडमास्टर किस पठित पाठ का पात्र है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी जूठन। अगला प्रश्न है कि नामवर सिंह के ललित निबंध का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा, यानी बक्ल मखूद। अगला प्रश्न है कि अंडे के छिलके के रचनाकार का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा, यानी मोहन राकेश। नेक्स्ट प्रश्न है कि क्लर्क की मौत के लेखक का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर है option number A Anton Chekhov. अगला प्रश्न है कि ज्ञानेंद्र पति के माता पिता का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए यानी सरला देवी एवं देवेंद्र प्रसाद चौबे। नेक्स्ट प्रश्न है कि रघुवीर सहाय के पिता क्या थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी यानी शिक्षक थे। अगला प्रश्न है कि डारा हुआ मन बेमन जिसका बाजा रोज बजाता है, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता की है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी अधिनायक। अगला प्रश्न है कि देश पर मर मिटने वाले लोग कौन पदबंध है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी संज्ञा पदबंध है। नेक्स्ट प्रश्न है कि बादल घिरे और मयूर नाचने लगे कौन वाक्य है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी यानी संयुक्त वाक्य है। अगला प्रश्न है कि ग का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए कंठ। अगला प्रश्न है कि च का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए तालु। अगला प्रश्न है कि फ का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए ओष्ठ। नेक्स्ट प्रश्न है कि गुरुपदेश शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी गुरु जोर उपदेश। अगला प्रश्न है कि हताहत शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी हत प्लस आहत। नेक्स्ट प्रश्न है कि नकलची शब्द में प्रत्यय क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए ची।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से शुद्ध शब्द कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए वाल्मीकि। अगला प्रश्न है कि नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए नायिका। अगला प्रश्न है कि बोधा सिंह के पिता का नाम क्या था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी हजारा सिंह। अगला प्रश्न है कि एक अकालिया सिख कितने के बराबर होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी सवा लाख। नेक्स्ट प्रश्न है कि छात्र आंदोलन का नेतृत्व स्वीकार करते समय जयप्रकाश नारायण की स्थिति कैसी थी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी यानी युवक था। नेक्स्ट प्रश्न है कि दल विहीन लोकतंत्र किसका मूल उद्देश्य है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए मार्क्सवाद तथा लेनिनवाद। अगला प्रश्न है कि प्रिंस क्रिपोटिकिन किस विषय के विद्वान थे? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी अर्थशास्त्र। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन पर हमारा थोड़ी डाउट हो रही है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है कि कौवा पेड़ पर बैठा है किस कारक का उदाहरण है? इसका आंसर आप लोग कमेंट में कभी बता के दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि हे भगवान इस गरीब की रक्षा कर किस कारक का उदाहरण है? इसका भी आप लोग कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न है कि मोहन जाता है किस काल का उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए वर्तमान काल। नेक्स्ट प्रश्न है कि श्याम ने खाया किस काल का उदाहरण है? फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में भी थोड़ी डाउट लग रही है, इसलिए आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि शाबा शब्द क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए स्त्रीलिंग। अगला प्रश्न है कि प्रगीत और समाज के लेखक का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर है option number C Namvar Singh. Next प्रश्न है कि उदय प्रकाश की रचना का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी तिरिछ। अगला प्रश्न है कि नामवर सिंह का आलोचनात्मक निबंध कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी प्रगीत और समाज। अगला प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण की रचना का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी संपूर्ण क्रांति। फ्रेंड्स, थोड़ी टेक्निकल इश्यू की वजह से थोड़ी फ्रेश नहीं दिखाई दे रही है। जयशंकर प्रसाद की रचना कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए तुमुल कोलाहल कला में। अगला प्रश्न है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कितनी कहानियां हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए तीन कहानियां हैं। अगला प्रश्न है कि बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए भारतेंदु युग।
अगला प्रश्न है कि बातचीत के जरिए भाप बनकर क्या बाहर निकल जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, यानी मवाद या धुआं। अगला प्रश्न कह रहा है कि उसने कहा था शीर्षक कहानी किस वर्ष लिखी गई है? आपको पता होगा कि यह कहानी 1915 में लिखी गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि लहना सिंह किस देश की ओर से युद्ध कर रहा था? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए यानी इंग्लैंड से। नेक्स्ट प्रश्न है कि चरम वैकिता ही परम सामाजिकता है, किस शीर्षक पाठ की पंक्ति है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी शिक्षा। अगला प्रश्न है कि अंतोन चेखव किस देश के रहने वाले थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी रूस। अगला प्रश्न है कि जयशंकर प्रसाद का निधन कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी। नेक्स्ट प्रश्न है कि तुलसीदास का अस्थायी निवास कहाँ था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Vrindavan. Next प्रश्न है कि सूरदास का जन्म स्थल कहाँ है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए सीही। 96 नंबर क्वेश्चन है कि अशोक वाजपेयी किस काल के कवि है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी आधुनिक काल। नेक्स्ट प्रश्न है कि अधिनायक कैसी कविता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी व्यंग्य कविता है। 98 नंबर क्वेश्चन है कि हार जीत किस प्रकार की रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए गद्य गीत। 99 नंबर क्वेश्चन है कि बालकृष्ण भट्ट की माता का क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी पार्वती देवी। अगला प्रश्न है कि निबंध लेखन की दृष्टि से भारतेंदु युग कैसा था? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी प्रगतिशील। फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको 100 ऑब्जेक्टिव में कितनी ऑब्जेक्टिव सही है। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद।